हेलो साथियों, नमस्कार। साथियों, वैसे तो रोज़गार with Ankit civil services channel का काम है बच्चों को पढ़ाना और उनके लिए बेस्ट से बेस्ट कंटेंट देना, और हमने किया भी है। पीसीएस में अब तक किसी भी तरह का कोई पेड बैच अब तक नहीं लेके आए। जो कुछ दिया है कंटेंट बेस्ट देने की कोशिश की है। प्री मेंस दोनों की हम लोग तैयारी करा रहे हैं। साथ में आर ओ आर ओ के लिए भी बहुत कुछ फ्री मटेरियल यूट्यूब पे अवेलेबल है। साथियों, हमारा काम मैं मानता हूं कि पढ़ाना है, पर इस समय जहां बच्चा परेशान होता है तो हमें उन मुद्दों पे बोलना ही होता है। मैं सिर्फ आज अपना पक्ष रखने आया हूं। आप इसको गलत सही जिस तरीके से लेना है वो आपका मत होगा, बट मैं उन बच्चों को गाइड कर सकूं जो वास्तव में ही, ये चाहते हैं कि हमें एक सही गाइडेंस मिले इस मुद्दे पर कि मामला क्या है, बच्चों को किस तरह से नुकसान होगा और कैसे फ़ायदा होगा, क्या फ़ायदे हैं क्या नुकसान है। कोई इसको सही बताता है, कोई इसको गलत बताता है। फिर अगर गलत ही है तो आयोग ने इसको क्यों चुना, और फिर अगर गलत ही होता है तो फिर हर एग्जाम में ही क्यों चुना जाता है। जहां भी एक से ज़्यादा शिफ्ट होंगी वहां नॉर्मलाइजेशन आएगा ही आएगा। इसलिए अभ्यर्थियों की जो डिमांड है वो ये है कि नॉर्मल एक, एक ही शिफ्ट में करा दो ताकि नॉर्मलाइजेशन जैसा शब्द ही ना आए। हालांकि आयोग नॉर्मलाइजेशन या सामान्यीकरण इसको हिंदी में बोलते हैं, उस शब्द से बचा है और आयोग ने इस चीज़ का नाम दिया है कि हम परसेंटाइल यूज करेंगे। तो इसके विरोध में बहुत सारे बच्चे 11 नवंबर को इलाहाबाद जा रहे हैं धरना प्रदर्शन में कि भाई आयोग पे इस बात के लिए प्रेशर बनाया जा सके कि अभ्यर्थी इस बात के लिए खुश नहीं है और वो शांतिपूर्ण प्रदर्शन करना चाहते हैं। तो मुद्दा ये है पूरा, और इसमें अभ्यर्थियों को नुकसान है, फायदे हैं, वो आपको मैं पक्ष बताऊंगा, नुकसान फायदा आप खुद देखेंगे। तो यहाँ पर ये जो नोटिस निकला था ये 25 नवंबर 2024 को आयोग ने निकाला, सॉरी 5 नवंबर, 25 तो अभी आया नहीं है, 5 नवंबर 2024 को ये आयोग ने नोटिस निकाला। और उसके बाद आप देख रहे होंगे कि डेट भी आई एग्जाम की कि वही जो है दो दो दिन में एग्जाम कराया जा रहा है। तो फिर ये मतलब एक निश्चित था कि फिर ये कुछ ऐसा आएगा, तो ये आया भी। और नॉर्मलाइज, जबकि नोटिफिकेशन जब निकला था पीसीएस का या आरओ आरओ का, तो वहां पर इस तरह की कोई बात ही नहीं थी। तो अब यहाँ परसेंटाइल ये बताया है इन्होंने कि हाई कोर्ट अलग-अलग रिट याचिकाओं में ये चीज़ सही मानी गई है और इसी को ही मतलब फिर पास किया गया है, और ये किसी तरह से भी मतलब बच्चे के साथ इनजस्टिस नहीं है, ऐसा इन्होंने समझाने की कोशिश की है। और इसको फिर मैं आसान भाषा में आपको बताऊंगा कि ये क्या है। और बच्चों ने इसको डकवर्थ लुईस जैसा करार दिया कि ये समझ से परे है, ठीक है। और वो सारी खबरें भी दिखाऊंगा कि क्या चल रही हैं। तो भर्ती के दौरान दो बड़े बदलाव करने पर घिरा आयोग, ये न्यूज़पेपर में छपी खबर है। और इस पर आयोग की एक बहुत बड़ी गलती रही है कि आयोग ने ये एक्सपेक्ट ही नहीं किया था कि हम एक शिफ्ट में एग्जाम ही नहीं करा पाएंगे। और ये मजबूरी तब बनी जब आर ओ ए आर ओ का एग्जाम कैंसिल करना पड़ा और फिर एक जो है परीक्षा कराने के नियम बनाए गए सरकार के द्वारा, शासन द्वारा। जो नियम बने उसमें कुछ ये रहा कि भाई आप एक शिफ्ट में इतने ही बच्चों का एग्जाम कराओ तो फिर जो लीक होने की संभावनाएं वो काफ़ी कम रह जाएंगी, और जो सरकारी एजेंसियों से ही आप प्रिंट कराओ पेपर या उन उन स्कूलों, उन उन सेंटर्स, इन इन स्कूलों को बनाओ, तो वो कुछ दिए गए क्राइटेरियाज, तो उन क्राइटेरिया पर जो आ, खरे उतरे वो सारे स्कूल नहीं उतर सकते। तो फिर वो जो सेंटर्स बनेंगे वो बड़े लिमिटेड रह जाएंगे, और जब लिमिटेड रह जाएंगे तो फिर जो अगर एक ज़्यादा संख्या आ गई शिफ्ट में, मतलब एक फॉर्म भरने वालों की, तो आयोग को सभी का ही इंतजाम करना एग्जाम कर, कराने का, क्योंकि ये तो पता नहीं कौन सा बच्चा आएगा कौन सा नहीं आएगा एग्जाम देने, तो उनको तो सभी का जो है इंतजाम करना पड़ेगा एग्जाम करवाने का। तो ये हुआ, तो फिर आयोग ये कहता है कि ये हमारी मजबूरी है, और उन्होंने लिखा साफ साफ जो नोटिस निकला कि भाई इन इन डेट्स में हम इसलिए एग्जाम ले रहे हैं क्योंकि हमने बहुत कोशिशें की, उसके बाद भी हम एग्जाम सेंटर मैक्सिमम इतने बना पाए, तो 900 कुछ सेंटर्स वो मैक्सिमम बना पाए, उसमें 4 लाख कुछ बच्चों का ही मतलब पॉसिबल है एग्जाम कराना, और जबकि बच्चे 5 लाख से भी ज्यादा हैं। तो ये न्यूज़पेपर में आया, तो मैं वो कटिंग भी आपको दिखाऊंगा। तो यहाँ जो बड़ी गलती है, ये सब ठीक था अगर ये नोटिफिकेशन में आ जाता, तो आयोग की जो सबसे बड़ी गलती रही वो यही रही कि आपने ये चीज नोटिफिकेशन में नहीं डाली, क्योंकि आपने एक्सपेक्ट ही नहीं किया था कि हम ये दो शिफ्टों में भी कराना पड़ सकता है, क्योंकि वो नियम बाद में आए। क्योंकि जब यूपी पुलिस एक भर्ती थी बहुत बड़ी जिसमें 50-60 लाख बच्चों के फॉर्म थे, और फिर आर ओ आर ओ जिसमें 10 लाख बच्चों को दोबारा एग्जाम देना पड़ेगा, तो ये मतलब उसके बाद ये होना ही था। यूपी में बैक टू बैक दो बड़े एग्जाम रद्द होना, तो फिर प्रेशर आना ही था और फिर नियम बनने ही थे, और वो बने, तो इस वजह से आयोग फंसता हुआ दिखाई दे रहा है। तो ये बड़ी बड़ी गलती है, जो वो सबसे बड़ी गलती है कि आपने एक्सपेक्ट नहीं किया था और आपने ये नोटिफिकेशन में क्यों नहीं दिया, बच्चों का कहना है। क्योंकि कोई भी नियम है, आज सुप्रीम कोर्ट में का भी डिसीजन आया है कि कोई भी नियम किसी भी तरह का नोटिफिकेशन के बाद नहीं बदलना चाहिए, बदला नहीं जा सकता। हालांकि वो normalization को लेकर के नहीं था वो, पर वो किसी भी तरह का कोई नियम नहीं बदलना चाहिए। तो इस तरह के बच्चे उसका भी हवाला देंगे, जाहिर सी बात है कि उस उस आदेश के बिहाफ पर कोर्ट में भी ये बच्चे जो है भर्ती को ले जा सकते हैं, मतलब यहाँ तक की भी संभावनाएं हैं। वैसे कोर्ट में जाने से किसी का भी फायदा नहीं होता, बच्चों का तो नहीं होता एटलीस्ट।
तो पीसीएस प्री परीक्षा 2024, और चूंकि कोर्ट में जाने से बहुत समय लगेगा और सबका समय उसमें जाया जाएगा, इस वजह से बच्चे धरना देने जा रहे हैं 11 नवंबर का कि ये कोर्ट तक ना जाए और ये यहीं निपट जाए मामला और मान जाए आयोग, ठीक है। तो पीसीएस प्री 2024 सुविधा के लिए बड़े जिलों में ही बनेंगे सेंटर। जो मैं बताया था वो मजबूरी एक ये भी है कि भाई 978 सेंटर ही बना सकते हैं, ये 1758 केंद्र की आवश्यकता थी अगर एक ही शिफ्ट में कराना था, तो अब इनके पास है सिर्फ 978 सेंटर। तो ये एक शिफ्ट में अब करा रहे हैं दो लाख अट्ठासी हजार सतहत्तर बच्चों का। इनके पास जो फॉर्म्स की संख्या है वो पांच लाख छिहत्तर हजार एक सौ चौवन, तो इन्होंने बच्चों को दो बराबर शिफ्टों में बराबर बराबर बांट दिया है, तो इसके जस्ट हाफ ये, तो एक शिफ्ट में एक दिन में हम इतने ही अब एग्जाम मतलब करा पाएंगे, ऐसा आयोग ने दिया है। और 41 जिलों में ये परीक्षा होगी और 7 और 8 दिसंबर को होगी, ये आ चुका है ऑफिशियल नोटिस भी, और तब से ही ये विवाद बना हुआ है। अब आयोग की सबसे बड़ी मजबूरी, सबसे बड़ी मजबूरी मैं आपको बता ही चुका हूं कि भाई इससे ज्यादा सेंटर्स बना नहीं सकते, 1758 केंद्र इनके पास है नहीं। ये मैक्सिमम अगर इसको केंद्र को करना भी चाहें तो ये ज्यादा से ज्यादा और 100-200 बढ़ा सकते हैं, पर 1758 तक नहीं पहुंचा सकते। उन्होंने बोला है ऑफिशियल नोटिस में कि हमने पूरी कोशिश करी है अपनी हर संभव प्रयास करके, नहीं पहुंचे हम यहाँ तक, ठीक है। क्या आयोग अभ्यर्थियों का नुकसान चाहता है? ये मतलब ये जाहिर सी बात है कि भाई देखो, जब पांच लाख छिहत्तर हजार एक सौ चौवन है, क्षमताओं से अधिक बच्चे हैं जितनी हमारी क्षमता है एग्जाम कराने की एक दिन में, हालांकि पहले भी होते रहे हैं पर पहले वो नियम चेंज नहीं हुए थे, मैं बता रहा हूं इस वजह से होते रहे हैं। 1758 से भी ज्यादा केंद्र यूपी में बने हैं परीक्षाओं के लिए, लेकिन अब बन क्यों नहीं पा रहे हैं? क्योंकि एग्जाम कैंसिल हुआ। सरकार का साफ साफ आदेश है कि भाई सुचितापूर्ण परी, जो है परीक्षा हो, और जब आयोग पर एक दाग लग चुका है ऑलरेडी आरओ एआरओ का एग्जाम कैंसिल होने के बाद, तो आयोग परीक्षा की सुचिता में तो कोई भी कोताही नहीं बरतना चाहेगा, ये तो जाहिर सी बात है। तो वो पूरी जान लगाएंगे कि परीक्षा साफ सुथरी हो, और उसके लिए जरूरी है कि सेंटर्स कहीं भी ना बना दिए जाएं, जहां बिल्कुल ये हो कि भाई हाँ ये सबसे साफ सुथरा सेंटर, ये बेहतरीन रहेगा, ऐसे ही सेंटर्स चुने जाएं, ये पूरी कोशिश रही होगी। तो इस वजह से सेंटर्स कम पड़े हैं, वरना तो सेंटर्स 2000 से भी ज्यादा यूपी में बनाए जा सकते हैं, ऐसी बात नहीं है। पर परीक्षा सुचितापूर्ण हो पाएगी इस बात की गारंटी नहीं है। इस वजह से ये आयोग की मजबूरी भी कहेंगे हम, और हम कहेंगे कि क्या ये नुकसान चाहता है कि भाई नुकसान तो इसलिए नहीं कहेंगे क्योंकि अगर एक शिफ्ट में पेपर होता तो फिर तो कोई बात ही नहीं थी। तो आयोग कहता कि मैं हमने पूरी कोशिश की, तो अगर कोशिश की है और फिर भी वो नहीं बन पाए, वो सारी बात उन्होंने बताई है, तो नुकसान तो शायद नहीं चाहते, है ना। और कोई भी ये क्यों ही चाहेगा, आयोग को कोई फायदा नहीं है कि वो आपका नुकसान चाहे, है ना, उससे आयोग को कोई फायदा नहीं हो रहा है, पर बच्चों को ये लग रहा है कि ये हमारा नुकसान है, तो इस वजह से वो अपने इस धरने में जा रहे हैं। तो आयोग अपनी मजबूरियों के कारण दो शिफ्टों में धिकला है, ठीक है। बच्चों के तर्क अपनी जगह बिल्कुल सही हैं कि भाई अगर ये चीज थी तो ये नोटिफिकेशन में बताओ, ठीक है। मैं और भी आगे ये बात करूंगा कि क्या नुकसान हो सकता है, ठीक है। चलो दूसरा पीसीएस, और देखिए दो शिफ्ट में होगा नॉर्मलाइजेशन, नहीं किया तो गलत है बच्चों के साथ। मैं सीधी सी बात बता रहा हूं कि भाई हम दो शिफ्टों में कराएंगे, आयोग ये कह दे दो शिफ्टों से अलग हमारे पास कोई ऑप्शन नहीं है, पर आयोग ये बिल्कुल नहीं कह सकता और ना बच्चों को कहलवाना चाहिए कि नॉर्मलाइजेशन नहीं होगा, ये हो ही नहीं सकता। क्योंकि शिफ्ट अगर दो में होगा तो नॉर्मलाइजेशन इसलिए जरूरी है क्योंकि आज जो परीक्षा बनाई है, जिस भी जि, जिन भी लोगों ने बनाई है, कल जो परीक्षा बनेगी वो सेम लेवल की हो ही नहीं सकती। चाहे आप एक ही इंसान से बनवा दीजिए, केवल एक इंसान से, कि आज परीक्षा पेपर तैयार कीजिए, कल एक और करिए और सेम लेवल के बनाइए, दोनों क्वेश्चंस तो अलग रखने पड़ेंगे ना, तो सेम लेवल हो ही नहीं सकता, चाहे कोई व्यक्ति कितनी भी कोशिश क्यों ना कर ले, ठीक है। तो इसलिए परीक्षा कभी भी समान लेवल की नहीं हो सकती। अब समान लेवल की नहीं है इसलिए दोनों को नॉर्मल करो, किसी बच्चे को, ताकि नुकसान ना हो, इसलिए नॉर्मलाइजेशन पिक्चर में आया। और नॉर्मलाइजेशन फिर मंजूर भी हुआ, कोर्ट में भी बच्चे शुरुआत में गए जब नॉर्मलाइजेशन शुरू में लागू हुआ था, जिन बच्चों को नुकसान होता है, किसी को फायदा होता है, तो जो नुकसान वाले बच्चे हैं फिर वो कोर्ट में जाते हैं। कोर्ट में ने भी फिर माना कि भाई एक फार्मूला दिया, अलग अलग फार्मूला इसके होते हैं, जेड स्कोर नॉर्मलाइजेशन, जिसको समझना बहुत आसान नहीं है। तो वो बच्चों का कहना है कि फिर वो तो डकवर्थ लुईस है, और डकवर्थ लुईस को तो क्रिकेटर्स के हाथ में एक टेबल दे दी जाती है कि भाई अब बारिश हो गई, अब आपको इस इस तरह से इतने इतने रन चाहिए, तो वो भी कहते हैं कि हमें आज तक ये समझ नहीं आया, ठीक है। तो वो वाली बात है। तो अगर हम देखें तो भाई एक दिवसीय परीक्षा के लिए चाहिए इतने केंद्र, मिले सिर्फ इतने, और पीसीएस की परीक्षा बाईस, सॉरी सात और आठ दिसंबर, और आरओ आरओ की परीक्षा बाईस और तेईस दिसंबर, क्योंकि आरओ आरओ की तो तीन शिफ्टों में है, जब भी पीसीएस की शिफ्ट जो है वो दो ही शिफ्टों में है, और मतलब दो ही दिन है, एक बच्चे के मतलब दो ही दिन है तो अलग अलग शिफ्टों में, तो दो शिफ्ट हो गई, और आर ओ आर ओ की तीन शिफ्ट है, तीन घंटे का पेपर है, पहले दिन दो शिफ्ट और तीसरे दिन एक शिफ्ट में पेपर है। तो यहाँ नॉर्मलाइजेशन और ज्यादा असर करेगा, है ना, जितनी शिफ्ट उतना ही नॉर्मलाइजेशन का असर होता है, जितनी कम शिफ्ट उतना कम होता है असर, ये सीधी सी बात है। अभ्यर्थियों के लिए डकवर्थ लुईस जैसा है नॉर्मलाइजेशन, ये न्यूज़पेपर में छपी हुई खबर है अभी एक कल परसों की। तो अभ्यर्थियों के तर्क हैं कि नॉर्मलाइजेशन समझ से बाहर है, इसलिए मत करो।
ठीक है, किसी शिफ्ट को फायदा तो किसी को होता है नुकसान। ये है अभ्यर्थियों का तर्क कि भाई फायदा हो गया तो अभ्यर्थी भी खुश, लेकिन नुकसान ना हो जाए कि मैं, मेरे को नहीं पता मैं अभी एग्जाम दूंगा तो मैं नुकसान वाली शिफ्ट में जाऊंगा या मैं फायदे वाली शिफ्ट में जाऊंगा। ये नुकसान और फायदा कैसे होता है मैं आपको थोड़ा सा एक समझाने का प्रयास करता हूं कि जैसे किसी बच्चे का स्कोर आया 200 का पेपर है आपका, किसी बच्चे का स्कोर आया सेकंड शिफ्ट में मान लीजिए 110 और फर्स्ट शिफ्ट में उसने दिया तो वो आया 115। अब इन दोनों को नॉर्मल करना है तो ये है कि इस शिफ्ट के तो ढाई ढाई नंबर घटा दो, क्योंकि ये एवरेज स्कोर है। मैं बता रहा हूं कि भाई उस शिफ्ट में जितने बच्चे बैठेंगे उन सबका एवरेज स्कोर पूरी शिफ्ट का निकाला 115 है और इस शिफ्ट में जो भी है वो है 110। इसका मतलब ये हो सकता है कि यानी भाई जो है ये शिफ्ट थोड़ी आसान रही होगी इसलिए इसमें एवरेज स्कोर इतना है। अब बच्चों का तर्क है इस शिफ्ट में ज्यादा बच्चे होशियार बच्चे भी तो हो सकते हैं, इसलिए भी तो 115 जा सकता है। पर ये चीज मतलब प्रैक्टिकल नहीं है इसको निकालना कि भाई इसमें होशियार थे या कमजोर थे, ये निकाली ही नहीं जा सकती। पर ये माना जाता है कि दोनों शिफ्ट हैं, इतने बच्चे बैठ रहे हैं तो कहीं होशियार कहीं कमजोर वो आएगा ही। इसमें तो ये कहा ही नहीं जा सकता कि इसमें होशियार होंगे या नहीं होंगे। तो फिर ये मान लिया जाता है कि भाई ये दोनों शिफ्टों में ना सेम तरह के बच्चे रहे और 110 इनका एवरेज रहा, 115 इनका एवरेज रहा, तो जिसमें 115 एवरेज रहा इसका मतलब ये शिफ्ट क्या रही होगी, ज्यादा आसान रही होगी, तभी बच्चों का स्कोर ज्यादा आया है। और ये आसान रही होगी तो भाई साहब ये मुश्किल रही होगी। अब ये मुश्किल रही है या आसान रही है, दोनों को नॉर्मल कैसे करें? नॉर्मल ऐसे करिए कि इन बच्चों को बीच का स्कोर क्या है दोनों का, एक सौ साढ़े बारह। मैं मोटा मोटा बता रहा हूं, वैसे बता रहा हूं, अगर स्कोर से बना बताने लगा नॉर्मलाइजेशन जेड स्कोर बताने लगा वो तो फिर डकवर्थ लुईस है, मैं आपको बता रहा हूं। पर ये ऐसे ऐसे होता है, तो बीच का है एक सौ साढ़े बारह, तो भाई यानी इस शिफ्ट के तो हर बच्चे के ढाई ढाई नंबर माइनस कर दीजिए, इस शिफ्ट के हर बच्चे को ढाई ढाई प्लस कर दीजिए। ये एक मोटा मोटा आइडिया मैं आपको दे रहा हूं। तो एक नॉर्मलाइजेशन का तरीका तो ये हो गया, ये फर्स्ट तरीका है कि अब इस वाली शिफ्ट के बच्चे जिसका 120 आया, 125 आया, 130 आया है, मान लीजिए कट ऑफ उसकी 129 पे गई, 130 स्कोर है, इसका ढाई घटा दो तो ये आ जाता है 127.5। तो आप सोचो इसकी लिस्ट थी 129 पे, स्कोर भी 130 था, तो ये बच्चा नाराज होगा या नहीं होगा? बिल्कुल बिल्कुल होगा। जबकि ये वाला शिफ्ट का बच्चा एक सौ साढ़े सत्ताईस पे कट ऑफ गई है और इस शिफ्ट के बच्चे का 126 स्कोर है, ढाई इसको मिल गया 128.5, इसका नंबर आ गया। इसका 126 पे भी आ गया, इसका 130 पे भी नहीं आया। तो फिर जो है मतलब आ, दिक्कत होगी बच्चे को, और जब दिक्कत होगी तो फिर इस शिफ्ट के ही बच्चों को दिक्कत होगी, और जो बिल्कुल किनारे पर रहेंगे उनको बहुत ज्यादा दिक्कत होगी। तो फिर एक और तरीका निकाला कि भाई अब किसी का घटाते नहीं है, क्योंकि घटने से बच्चे को दिक्कत होती है। फिर क्या करते हैं, दूसरा तरीका नॉर्मलाइजेशन का जो निकला कि भाई ढाई इसमें एक तो घटाने का और इसमें बढ़ाने का दोनों बराबर कर दिए। एक ये है कि चलो 115 है ना, तो इसको ऐसा ही रखिए, इसको बेस शिफ्ट मानिए, और ये जो 110 है इसके में 5 प्लस कर दीजिए, और हर बच्चे के में 5-5 प्लस कर दो, और इसमें इसमें किसी का भी प्लस मत करो, तो इसका नुकसान नहीं होगा लेकिन इनको फायदा हो जाएगा। अब इस शिफ्ट के बच्चे भी थोड़े खुश रहेंगे और इस शिफ्ट के बच्चे तो बहुत ही खुश रहेंगे, तो इसमें बच्चे का नुकसान नहीं हो रहा, पर फाइनली तो वही बात हो रही है, ठीक है। तो ऐसे बच्चे इस चीज का विरोध कर रहे हैं कि मैं अगर इस शिफ्ट में पड़ गया तो मेरा क्या होगा, इसमें पड़ गया तो मेरे मजे आ जाएंगे। पर ये पेपर ही उतना मुश्किल था, आयोग कहता है कि ये पेपर ही उतना मुश्किल था इसलिए इसमें एवरेज स्कोर कम रहा, तो इसलिए हम इनको बोनस में मार्क्स दे रहे हैं, नॉर्मलाइजेशन जिसको कहते हैं, ठीक है। तो वो एक ऐसा है, ठीक है। चलिए, तो अब जो डिमांड है वो ये है एक दिन एक शिफ्ट में हो एग्जाम, क्योंकि नॉर्मलाइजेशन पहले से इतना बदनाम है और ऐसे ऐसे बच्चों को दिक्कत होगी, और इसका विरोध भी बच्चे पहले भी कर चुके हैं आयोग पर जाकर के कि नॉर्मलाइजेशन ना हो, ठीक है, क्योंकि पहले भी इसकी डेट आ गई थी कि भाई ये इन डेट्स में कराया जाएगा। तो उस टाइम पर अगर बच्चों ने विरोध किया था तो जाहिर सी बात है कि भाई फिर आयोग को नॉर्मलाइजेशन से बचना था। तो नॉर्मलाइजेशन जैसे शब्द का उन्होंने उपयोग नहीं किया। फिर उन्होंने बोला कि नॉर्मलाइजेशन नहीं होगा, परसेंटाइल होगा। ये ऑफिशियल नोटिस उन्होंने निकाला जो 5 नवंबर का मैं आपको बता रहा हूं, ये रहा 5 नवंबर को ये ऑफिशियल नोटिस आया कि अब आपका परसेंटाइल किया जाएगा। अब परसेंटाइल में क्या है कि किसी के ना घटेंगे ना कुछ होगा और बड़ी आसानी से नॉर्मलाइजेशन हो जाएगा। फिर आयोग के पास और ऑप्शन भी क्या है, ठीक है। तो ये परसेंटाइल से अब मैं आपको थोड़ा सा समझा देता हूं कि परसेंटाइल से बस एक ही नुकसान है कि अगर प्रत्येक शिफ्ट में बराबर बच्चा ना हो तो फिर परसेंटाइल में फर्क आएगा, थोड़ा बहुत ही आएगा पर आएगा, फिर परसेंटाइल को बेहतर नहीं माना जा सकता अगर दोनों में बराबर ना हो। बराबर ये एग्जाम में बिठा सकते हैं पर उपस्थित बराबर होंगे ये गारंटी नहीं है, है ना। पर इसमें चाहिए परसेंटाइल में उपस्थिति अगर बराबर होगी तो बिल्कुल सटीक आएगा, फिर कोई टेंशन ही नहीं है, फिर तो ये बिल्कुल सटीक है।
और अगर उपस्थित ऊपर नीचे हुए तो थोड़ा बहुत फिर तो ऊपर नीचे चलेगा, वो तो भाई फिर तो मतलब ये तो पॉसिबल नहीं है कि बराबर संख्या में बुलाया जाए, बराबर संख्या में एग्जाम कराएं, ये कोशिश आयोग की रहेगी और जो उन्होंने की भी है। जैसे दो लाख अट्ठासी हजार की बात करी थी और वो किस उसमें थी मैं आपको दिखा देता हूं कि पांच लाख छिहत्तर हजार एक सौ चौवन टोटल अभ्यर्थी परीक्षा देंगे, उसका जस्ट हाफ किया है। और उसकी कोशिश यही है कि भाई परसेंटाइल है ना, कि परसेंटाइल में ये जरूरी है कि बराबर बच्चे ही एग्जाम में बैठे, बराबर नहीं बैठे तो थोड़ा बहुत अंतर कैलकुलेशंस में आएगा। अब ये भी अप्रूव्ड हुआ है बहुत सारे न्यायालयों से जिनका जिक्र उन्होंने किया है। ठीक है, मैं इसको आसान भाषा में अब आपको समझा देता हूं कि परसेंटाइल क्या है। तो प्रत्येक शिफ्ट में बराबर बच्चे होने चाहिए, ये इसकी कंडीशन होती है, तो ये बिल्कुल सटीक आता है। तो किसी शिफ्ट में कोई स्कोर या उससे कम स्कोर करने वालों की संख्या, मैं मानता हूं कि कोई शिफ्ट है, जैसे पहली शिफ्ट में एग्जाम हुआ, उसमें जो एक स्कोर है 120 बच्चे का, अब 120 से या 120 स्कोर करने वालों से कम कितने लोग हैं, 120 या 120 से कम स्कोर करने वाले कितने लोग हैं। मैंने ये मान लिया उस शिफ्ट में 2 लाख बच्चे उपस्थित हुए, 2 लाख बच्चे उपस्थित हुए पूरी शिफ्ट में, मैंने एक एवरेज मान लिया कि भाई 2 लाख बच्चे उपस्थित हुए, तो 120 या उससे कम स्कोर करने वालों की संख्या अगर मैं यहां देखने लगूं तो मैंने ये माना कि भाई ऐसे बच्चे 1,70,000 है, क्योंकि भाई 120 तो आसान थोड़ी है ना करना, 1,70,000 बच्चे 120 या उससे नीचे ही सिमट गए, तो भाई गुणा 100, तो हमने देखा ये 4 जीरो खत्म और एक जीरो इधर की भी खत्म, 2 से 5 बार, तो हमने ये माना कि ये 85 परसेंटाइल है, परसेंटेज नहीं है, परसेंटाइल है। इस बच्चे का जो स्कोर है 120 जो स्कोर है ये 85 परसेंटाइल हुआ, 85 परसेंटाइल, 85% नहीं, वे 200 में से वैसे तो ये 60% ही अंक है ना, अगर मैं 200 में से 120 को देखूं तो ये 85 परसेंटाइल का क्या मतलब होता है, परसेंटाइल क्या चीज है फिर? परसेंटाइल ऐसा है कि इसका मतलब 100 में से पिच-, 85 परसेंटाइल आया है, तो इसका मतलब 15% बच्चे, 15% भाई ये 85% है तो 15% बच्चों का स्कोर ज्यादा है इस बच्चे से। जिस बच्चे का 90 परसेंटाइल आया तो इसका मतलब क्या होगा कि इस बच्चे से इस एग्जाम में, इस शिफ्ट में 10% बच्चों का स्कोर ज्यादा रहा होगा। अगर किसी का 98 परसेंटाइल आया तो यानी इस शिफ्ट में इस बच्चे से दो परसेंट बच्चों का स्कोर ज्यादा रहा होगा। मान लीजिए इस शिफ्ट में किसी का 98 परसेंटाइल आ रहा है तो दो लाख का दो परसेंट बच्चे उससे ज्यादा स्कोर कर रहे हैं, तो यानी 98 परसेंटाइल है। तो भाई मैं ये पता कर पाऊंगा कि इस बच्चे से कितना बच्चों ने ज्यादा स्कोर किया होगा, तो यानी दो परसेंट बच्चे इससे ज्यादा स्कोर करने वाले हैं, क्योंकि इससे कम और इसके बराबर तो हमने ले लिए ना फॉर्मूले में, तो जो बच्चे वो इससे ज्यादा स्कोर करने वाले हैं, यानी इस शिफ्ट में चार हजार बच्चों ने इससे ज्यादा स्कोर किया होगा। ये है परसेंटाइल। अब ये बराबर कैसे बैठेगा दोनों शिफ्टों में? परसेंटाइल आपको बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा। मैं मैथ्स नहीं पढ़ा रहा हूं आपको, पर मैं समझा रहा हूं कि परसेंटाइल एक्चुअल है क्या। तो अब मैं दूसरी शिफ्ट लेता हूं कि भाई अब ये सेकंड शिफ्ट का बच्चा है और इस शिफ्ट में मैंने ये माना, मैं ये मानूंगा ही कि भैया दो लाख बच्चे हैं इसमें भी, ये तो मुझे मानना ही पड़ेगा परसेंटाइल के लिए दोनों में बराबर रहना चाहिए, इसलिए मैं वो बार बार कह रहा हूं। तो दो लाख में से अब एक ये जो शिफ्ट है ना, इसमें एक सौ बारह स्कोर मैंने देखा कि एक बच्चे का एक सौ बारह स्कोर है, इसमें क्या था एक सौ बीस था, तो एक सौ बारह से मैंने ये पाया कि भाई एक सौ बारह से कम या एक सौ बारह स्कोर करने वाले कितने बच्चे हैं। तो मैंने इस सेकंड शिफ्ट में देखा यार ये तो इत्तेफाक से ये भी एक लाख सत्तर हजार बच्चे ही निकले, यानी इस शिफ्ट में एक सौ बारह से बारह या बारह से कम स्कोर वाले भी एक लाख सत्तर हजार ही बच्चे थे, और इस शिफ्ट में एक लाख सत्तर हजार बच्चे एक सौ बीस तक स्कोर कर रहे थे। तो जाहिर सी बात है कि वो शिफ्ट थोड़ी सी मुश्किल रही होगी, तभी ऐसा हुआ होगा। तो वही ये समान करना चाह रहा है, परसेंटाइल ये है। तो अब आप देखो तीन और दो पांच, चार ये रही, एक ये रहा, दो पंजे दस, यानी इस बच्चे का भी पिचासी परसेंटाइल ही आया, पिचासी परसेंटाइल, यानी ये दोनों बच्चे बिल्कुल समान हैं। ये एक सौ बारह वाला और इस शिफ्ट के एक सौ बीस वाले के समान है। तो बात तो वो नॉर्मलाइजेशन जैसी ही हो गई। तो इस शिफ्ट का एक सौ बीस वाला उस शिफ्ट के एक सौ बारह वाले के समान है, है ना। तो यानी वो शिफ्ट थोड़ी हार्ड रही होगी, इसलिए ऐसा परसेंटाइल आया है दोनों का समान समान। तो जाहिर सी बात है कि भैया एक सौ तेरह वाला हो सकता है उसके एक सौ इक्कीस पॉइंट कुछ अंकों वाले के समान रहता हो। तो ये परसेंटाइल में इस तरह से दोनों बच्चों को समान वो मिली वरीयता। तो अब ऐसा मान लीजिए कि इस परसेंट इसमें आता छियासी परसेंटाइल, हो सकता है वो छियासी परसेंट कितने पे आ जाता, मान लीजिए वो आता एक सौ चौदह अंक पे, एक सौ तेरह अंक पे, ऐसे एक परसेंटाइल आ जाता। तो फिर क्या होता कि ये इस बच्चे से एक सौ चौदह अंक लाके भी इस बच्चे से ऊपर पहुंच गया।
तो ये उस परसेंटाइल में स्कोर ऐसे तय हो जाएंगे, ठीक है, ओवरऑल। तो अब मुझे ऐसा लगता है कि जो कट ऑफ भी लगेगी वो परसेंटाइल बेस पर ही लगेगी, फिर अंकों का कोई अर्थ ही नहीं रहा। परसेंटाइल से ये पता लगता है कि भाई पिचासी परसेंट है ना इसके भी, इस बच्चे की भी पिचासी परसेंटाइल है ना, तो पंद्रह परसेंट बच्चे इस शिफ्ट में इससे ज्यादा स्कोर कर रहे हैं। पंद्रह परसेंट इसका भी दो लाख का भी तीस हजार ही बैठेगा, वो बैठेगा क्योंकि एक सत्तर तो इतना या इससे कम करने वाले हो गए ना, इसमें भी सेम ही आ रहा है, तीस हजार बच्चे इतना या इससे कम करने वाले हो गए ना, ठीक है, तीस हजार बच्चे इस इतना या इससे, इससे अधिक स्कोर करने वाले हो गए। तो कुल मिलाकर के मैंने आपको ये बताया है कि ये कैसे दोनों अंक एक समान हो जाते हैं, कम लाने पर भी वो उसके बराबर क्यों हो जाता है। तो ये परसेंटाइल के थ्रू भी नॉर्मलाइज किया जा सकता है, और कहीं परसेंटाइल भी होता है और नॉर्मलाइजेशन भी लगता है, जैसे पैट में हुआ था, UP triple S C PAT के अंदर, वहाँ परसेंटाइल भी था और नॉर्मलाइजेशन भी होता था। कब? जब कोई मेन एग्जाम की, जैसे लेखपाल की कट ऑफ लगी, वहाँ नॉर्मलाइजेशन भी था और परसेंटाइल भी था, ठीक है। परसेंटाइल तो सिर्फ ये देखने के लिए था कि इससे कितने बच्चे ऊपर हैं इस शिफ्ट में, ठीक है, तो उस वहाँ परसेंटाइल बस ये शो कर रहा था। साथियों ये बातें जो भी मैंने बताई हैं, ये मैंने अपने अकॉर्डिंग जितना मुझे, मुझे समझ आया सारा मुद्दा अब तक, तो ये हो सकता है मैं गलत हूँ, हो सकता है मैं सही हूँ, वो आपका मत है, मैंने शुरुआत में भी बोला था इस वीडियो के, पर ये मेरी तरफ से है और कुछ कोई भी गलती अगर हो गई हो तो मैं हा, हाथ जोड़कर आपसे क्षमा मांगता हूँ। अगर किसी भी तरह का मेरे समझाने में या हो सकता है मेरे ही समझने में कोई त्रुटि रह गई हो तो वो कुछ भी हो सकता है भाई, ठीक है। तो इसलिए मैं पहले ही अगर कोई गलती आपको इस तरह की लगे तो क्षमा प्रार्थी रहूंगा। धन्यवाद।